हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। जैसा कि आप सभी को पता है, तीस एक दिनों में आपके एग्जाम SSC gd के शुरू हो जाएंगे। ठीक है, बहुत लंबे समय तक ये एग्जाम चलेंगे, पिचहत्तर एक शिफ्ट में ये एग्जाम चलने वाले हैं। पर सही बताऊं तो मुद्दा यह है कि तीस एक दिन में अब कैसे तैयारी की जाए कि हमारा सिलेक्शन हो जाए। और सच बात यह भी है कि आज के टाइम पर फिफ्टी परसेंट बच्चा ऐसा होगा जो ये सोचकर तैयारी छोड़ चुका होगा कि यार तीस दिन में मेरा तो नहीं हो पाएगा। परंतु दूसरी तरफ एक सत्य और भी है, और वो सत्य क्या है कि आप में से कुछ ऐसे बच्चे भी होंगे जो इन तीस दिनों में एक सही तरीके से, सही रणनीति से पढ़ाई को करेंगे और हंड्रेड परसेंट सफलता भी प्राप्त करेंगे। यानी दोनों चीजें, इस तीस दिन का उपयोग कौन कैसे करने वाला है। एक बच्चा जो पहले ही इस रणभूमि से भाग चुका है तो भैया भगोड़े तो भगोड़े होते हैं, और एक दूसरे आपकी तरह बच्चे होंगे जो इस तीस दिन में एक सही तरीके से पूरी रणनीति के साथ चलेंगे और हंड्रेड परसेंट इस बार जॉब लेकर अपने मम्मी पापा का नाम रोशन करेंगे। अब आपके दिमाग में एक बात आएगी कि गुरुजी वो तो बात सही है, पर हमें एक सही रणनीति नहीं पता किस तरह से हम ज्यादा से ज्यादा, मतलब इतने कम समय में ज्यादा से ज्यादा स्कोर कर पाएंगे। तो गाइस देखिए, सही रणनीति दो तरह की चीजें होती हैं जब आप पढ़ रहे होते हो, एक होता है चैप्टर वाइज और एक होता है प्रैक्टिस सेट। प्रैक्टिस सेट यानी कि आप उन क्वेश्चंस को पढ़ें जिस तरह का पेपर आजकल पूछा जाता है, उस तरह के क्वेश्चंस को आप पढ़ें और आपको पता होना चाहिए कि आपके एग्जाम में कितने कितने क्वेश्चन आने वाले हैं और कहां कहां से ज्यादातर पूछा जा सकता है। दूसरी चीज होता है चैप्टर वाइज। चैप्टर वाइज जिसमें एक चैप्टर को पूरा बेसिक से एंड तक पढ़ाया जाता है। अब आप एक बात सोचिए, अभी मैं आपसे ये कह दूं कि मेरे बच्चों पूरे चैप्टर वाइज जितना भी मैथ्स है उसमें पूरी की पूरी मैथ्स को पूरा पढ़ लीजिए। आप कहोगे अरे गुरुजी क्या बात कर रहे हो, तीस दिन में पूरी मैथ्स कहाँ से खत्म होगी? और ये सत्य भी है, तीस दिन में पूरी मैथ खत्म भी नहीं हो सकती। फिर मैं क्या कहूंगा, फिर दूसरी बात मैं कहूंगा कि बच्चों अगर आप पूरी नहीं खत्म कर सकते, और वो सच भी है, हो ही नहीं सकती तीस दिन में, तो दूसरा पॉइंट आता है तो हम क्यों ना चैप्टर वाइज तो हमें पढ़ना ही पड़ेगा, पर हम क्या कर सकते हैं, हम हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जैसे मुझे पता परसेंटेज में ये वाला जो डाटा ये ज्यादातर पूछा जाता है और सारा इससे सिलेबस भी कवर हो जाएगा और हमें बहुत सारा नहीं पढ़ना पड़ेगा, बस इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें पढ़कर भी हम जा सकते हैं, जिससे कि जब हम पेपर में बैठे तो मैक्सिमम सारी चीजें हमें आती हों। तो मैं कहूंगा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पढ़कर चला जाओ। तो सबसे पहली बात आपके दिमाग में आएगी, गुरुजी इंपॉर्टेंट तो पढ़ लें पर हमें क्या पता इंपॉर्टेंट कौन से क्वेश्चन होते हैं। तो बच्चों इसके लिए देखिए आपको करना क्या होगा, चाहे मैं चाहे यूट्यूब पर बहुत से टीचर्स हैं या आप ऑफलाइन जहां भी पढ़ते हो, कहीं पर भी कोई ऐसा टीचर आपको मिल सकता है जिसको मेरा अच्छा लगता है वो मुझसे पढ़े, जिसको जिस टीचर का अच्छा लगता है उससे पढ़े। पर ऐसे टीचर से मत पढ़ना अभी जो आपको ये कहे कि छह महीने में सिलेबस कवर होगा। ऐसे टीचर से पढ़ना जो आपको बीस, पच्चीस, तीस दिन में पूरा का पूरा मैथ्स खत्म करवा सकता हो। मतलब ऐसा कोई बैच आप ज्वाइन कर लीजिए, या किसी आप यूट्यूब पर कोई टीचर अगर पढ़ा रहा है जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेके पच्चीस तीस दिन में आपको कहता है कि पूरी मैथ्स कंप्लीट हो जाएगी, उस तरह के किसी बैच में जुड़ जाइए और अपनी तैयारी करते रहें। क्योंकि देखिए टीचर को पता है कि इंपॉर्टेंट क्या चीज है। क्यों पता है उसे? क्योंकि वो सालों से आपको पढ़ा रहा है, आपके जैसे बहुत से बच्चों को सिलेक्शन दिला चुका है। वो चीज आपको नहीं पता, तभी वो टीचर और आप स्टूडेंट हो।
अगर आपको देखो, जैसे अगर मैं अपनी बताऊं, मैं कोई जिद नहीं करूंगा कि देखो जैसे बैच है मैं किसी को नहीं कर रहा इसमें जुड़ो, बस मैं आपको बताना चाह रहा हूँ 20 दिन में 20 चैप्टर इसी पैटर्न पर हमने भी सोचकर ये चीज़ कि भाई बेस्ट कि कैसे कैसे कौन कौन से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा भी हाल फिलहाल 2-3 साल में पूछे गए, ये सभी क्वेश्चन को लेकर आज से ही ये बैच स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये बैच आपका स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। 20 दिन इसमें 20 चैप्टर पूरे वही क्वेश्चन होंगे जो हाल फिलहाल में पूछे जा रहे हैं, इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को भी मिलेंगे। और ऐसा नहीं है, ऐसे सभी टीचर हमारे इस तरह के अलग अलग बैच 20 दिन 20 चैप्टर लेकर आएंगे, जिसमें जीएस, रीजनिंग सब कुछ होगा आपका, हिंदी। पर मुद्दा ये नहीं आप इसी में जुड़ो, जिसका आपको समझ आता है उसके साथ जुड़ो, जिस पे आपको भरोसा है कि हाँ भाई ये इंसान पहले सिलेक्शन दिला चुका है और अगर ये इसने कह दिया कि इस तरह से मैं चीज़ें कंप्लीट करा दूंगा तो कंप्लीट हो जाएंगी और उसे पढ़कर आपका सिलेक्शन हो सकता है। और सबसे जरूरी चीज़ होती है कि उसका पढ़ाया हुआ मुझे समझ आता है या नहीं, क्योंकि उसके पढ़ाए हुए को समझ पाओगे तभी तो आप 20-30 दिन में सारी चीजें समझ पाओगे और आप सिलेक्शन ले पाओगे। अब पहली चीज तो कंप्लीट हो गई चैप्टर वाइज। अब दूसरी चीज आती है सर प्रैक्टिस सेट में क्या करें। अब प्रैक्टिस सेट तो मैं कह दूंगा कहीं से भी लगा लो, पर मुद्दा क्या है, देखिए प्रैक्टिस सेट दो तरह के होते हैं, एक जहां पर आपको कुछ भी दे दिया जाता है, दूसरा होता है प्रैक्टिस सेट। देखिए सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि जो हमारा पेपर है वो किस पैटर्न पर आधारित है। तो इस बार जो पेपर है, पहले देखिए क्या होता था कि आपके 25-25 क्वेश्चन आते थे, इस बार 20-20 20-20 क्वेश्चन आएंगे। तो अगर आपको पहली बात तो ये चीज क्लियर होगी। और प्रैक्टिस सेट की अगर मैं बात करूं, जब आप प्रैक्टिस सेट घर पे भी लगाते हो कोई सा भी, और उसके अलावा मैं भी बताऊंगा कि आप क्या कर सकते हो प्रैक्टिस सेट। अगर आपको ऐसा लगता है कि यार सर वहां पे पढ़ते तो हैं पर बुक में ना पीछे बहुत ट्रिकी सॉल्यूशन नहीं दे रखे हो तो बहुत लेंथी हो जाता है। तो पहले पर उससे पहले एक चीज, जब भी घर पे लगाओगे तो आपको ये सोचकर ही पेपर करना है, एक घड़ी रखोगे अपने साइड में, उसमें आपको 60 मिनट फिक्स कर लेने हैं, ठीक है। और आपको क्वेश्चन कितने करने हैं, 80। अगर आपके 60 मिनट कंप्लीट हो गए तो उसके बाद आगे आपको नहीं पढ़ना। अब 80 क्वेश्चन में से चाहे आपने 50 करे हो चाहे 60, कोई दिक्कत नहीं है, जितने भी क्वेश्चन करे ठीक है। अब ऐसा तो नहीं है आप जब ये 60 के 60 क्वेश्चन करोगे 80 में से तो 60 के 60 सही हो जाएंगे। भाई ऐसा हो सकता है 50 गलत हो, सॉरी 50 सही हो, 10 गलत हो। अब जो सही है वो तो ठीक है, अलग रख दो, पर जो 10 गलत हैं वो किस वजह से गलत हैं। जैसा रीजनिंग जब आप पढ़ते हो तो रीजनिंग में पता है क्या होता है कि आप क्वेश्चन जब खुद मतलब जब आपने आंसर लगाया होता है तो रीजनिंग में हमेशा आपको लगता है सही है, पर अंदर पता लगता है वो गलत हो गया किसी वजह से, तो वो वजह ढूंढो, चाहे वो मैथ है चाहे वो रीजनिंग है, हर चीज की वजह ढूंढो ये गलत क्यों है। और धीरे धीरे जब आप इन चीजों को मतलब जो गलतियां हैं किस वजह से हुई उन वजह को ढूंढते रहोगे, धीरे धीरे आपकी परफेक्शन आ जाएगी। इस 30 दिन बहुत लंबा समय होता है। अगर आप डेली एक प्रैक्टिस सेट ऐसा लगाते हो जिसमें आप प्रॉपर 80 क्वेश्चंस करते हुए चले जाओगे तो आपको मैं गारंटी कहता हूं, और 60 मिनट से ज्यादा टाइम मत रखना, क्योंकि देखिए आप अभी क्या करता है बच्चा, बच्चा ना घर पे बैठा है, 15 क्वेश्चन एक घंटे में कर रहा है, कैसे 2-3 क्वेश्चन करे, 4 बात दोस्तों से कर ली, 5 किसी के बारे में सोच लिया, 5-10 मिनट यार वो कैसी थी, ऐसा था, या मेरा दोस्त ऐसा था, मस्ती करते थे। आपने क्या करा, एक घंटे में 15 ही क्वेश्चन करे। इसका मतलब क्या है कि आपने एक घंटे में से 15 क्वेश्चन जितने समय में हो सकता है उतना ही आपने दिमाग यूज करा, यानी आपका दिमाग शांति तरीके से पढ़ रहा है। पर जब आप एग्जाम में होते हो तो उस एक घंटे में एक तो प्रेशर होता है कि आपको जॉब लेनी है, आपको अपने आप को सिद्ध करना है, और उस एक घंटे में जब आप 80 क्वेश्चन करोगे तो दिमाग इतनी तेजी से भागेगा, आपके यहाँ यहाँ पसीना आने लग जाएंगे। कोई भी चीज जो आपकी 80 की स्पीड में चलती है, अगर आप उसे 160 पे चलाना चाहोगे तो वो फूक जाती है, ऐसा आपको फील होगा। अगर वो चीज आप चाहते हो वहां पे जाके एग्जाम टाइम पर आपका दिमाग ना फूके, आपको एक अलग सी वाइब्रेशन ना निकले, एकदम पसीने पसीने ना हो जाओ, आप डर का माहौल ना बने आपके साथ, तो आप कोशिश करो पहले ही इन 30 दिनों लगातार 60 मिनट डेली आपको पूरे 80 क्वेश्चनों का कोई ना कोई सेट डेली करना है। इससे क्या होगा, आपको पूरे 60 मिनट तक लगातार पढ़ने की आदत पड़ जाएगी। और ऐसा कर, सेट जब लगाओ तो कोशिश करो जैसे दोपहर में लगाओ डेढ़ दो बजे के करीब। क्यों? क्योंकि देखिए अक्सर बच्चा फेल वो होता है जिसका दोपहर में शिफ्ट में एग्जाम होता है। क्यों? बच्चा सुबह जगता है, उसको प्रॉपर जगने की आदत होती है। रात में भी अगर शाम को पाँच छः बजे भी बच्चा सोता नहीं है, बच्चा ना अक्सर ना दोपहर में सोता है। और जिसका दोपहर वाली शिफ्ट में एग्जाम हो गया, तो जिसको दोपहर में सोने की आदत है ना, वो उस समय भी उसे नींद से आ रही होती है और वहीं जाकर वो मतलब हारने का पूरा माहौल बन जाता है। तो कोशिश करो दोपहर की, दोपहर में किसी भी टाइम एक डेली एक प्रैक्टिस सेट लगाओ, 60 मिनट में पूरे 80 क्वेश्चन ट्राई करो करने की, जितने होते हैं ठीक है, और जो गलत हुए वो क्यों हुए वो सारी चीज़ें चेक करो, इससे आपको बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट मिलेगी। और उसके अलावा और क्या कर सकते हो, देखिए गाइस जो ये है सोर सुबह 9 बजे मैं खुद अपने 20 क्वेश्चन अपने तरीके से दो, आप जो 20 क्वेश्चन किसी बुक से कर रहे हो, कहीं से कर रहे हो, वो किसी ने भी बना दिए होंगे। ये वो 20 क्वेश्चन है जो मैं बनाऊंगा, जिनको पढ़ाकर मैंने पहले ही बच्चे पास कराए हैं। वो सुबह 9 बजे इसी चैनल पर आपकी क्लास चल रही होती है सुबह 9 बजे, उसका रीजनिंग के 20 क्वेश्चन, उसके बाद हिंदी के, उसका जीएस के, ये वो 20 क्वेश्चन है जो आपके वो टीचर बनाने हैं जिन्होंने 7-8 साल से इसी फील्ड को दिया है, जिन्हें एक एक चीज पता है कि सामने वाला क्या पूछ सकता है। और शायद जो हम पढ़ा रहे होते हैं उसी में से अक्सर वो पूछता भी है। बच्चे भी यही कहते हैं सर जो आपने पढ़ाया वही आ गया, क्या उनसे आपकी जान पहचान है? नहीं, आपके जैसे ही वो भी कभी बच्चे हमसे पढ़े होंगे। कोई ऐसा कोई नहीं है इंस्पेक्टर आपके लिए पेपर बना रहे हैं, कोई प्राइवेट कंपनी है उसमें क्या है कि आप में से कोई बच्चा उसका नहीं हुआ, भाई आपका सिलेक्शन नहीं हुआ तो क्या करोगे, पढ़ाई तो बहुत कर रखी है, मैथ अच्छी है शायद आपके और सब्जेक्ट नहीं थे अच्छे, तो आप किसी प्राइवेट कंपनी में इंटरव्यू इंटरव्यू दोगे और उसमें पेपर बनाने लग जाओगे। तो ये हमारे स्टूडेंट है जो पेपर बना रहे होते हैं। तो गाइस इसीलिए आपको वो चीज़ें दे, दे पाऊंगा जो मुझे हर बार लगता है एग्जाम में आता है। तो ये सुबह से इसी चैनल पर ये क्लासेस लीजिए, या जहां भी आपको लगता है कोई भी टीचर जिसका आपको समझ आता है। और ये इस संडे 4 घंटे की लगातार मैराथन आ रही है, इसमें भी जुड़ना ना भूले। और साथ ही साथ 1 या 1:30 बजे के करीब प्लीज एक 60 मिनट का कोई भी 20 20 20 20 क्वेश्चन का, चाहे हमारी pw ऐप पर कुछ प्रैक्टिस सेट पड़े हैं, चाहे कहीं पर भी जहां आपको लगता है कि यार यहां से मैंने कोई टेस्ट सीरीज वगैरह ले रखी है, वहां पे अपने ये 80 क्वेश्चंस का सेट जरूर लगाएं। ये बहुत जरूरी हो जाता है अगर आपको सफल होना है। चैप्टर वाइज पढ़ना एक अलग फिल्म है, वो उससे आपको मैथ सीख जाओगे, पर मैथ सीखने से धनुष चलाना एक अलग चीज है, पर धनुष से किसी का वध करना वो एक अलग चीज है। भाई आपको धनुष बहुत अच्छा चलाना आता है, पर आप जैसी क्षेत्र रणभूमि में गए, वहां पे किसी ने किसी का गला काट दिया, किसी ने किसी का चक्कू मारा, आप कांप गए, आपके हाथ से धनुष बाण गिर गए। जैसे अर्जुन टेंशन में आ गया था, गुरुजी मेरे से तो कृष्ण भगवान मेरे से तो नहीं चल रहा ये। तो भैया उस समय आपके सारे अस्त्र शस्त्र सही तरीके से चले, उसके लिए आपको ये प्रैक्टिस सेट प्रॉपर तरीके से पहले से ही लगा के रखने पड़ेंगे। ये आपके लिए अस्त्र शस्त्र हैं। इसीलिए मेरी सुबह क्लास भी लोगे ना तो उसमें मैं टाइमिंग वाइमिंग लगा के भाई तीस सेकंड का टाइम देता हूँ, प्रॉपर तरीके से चीज़ें करवाता हूँ, जिससे आपकी और प्रैक्टिस मजबूत हो पाए। तो गाइस डेली सुबह नौ बजे मिला करो और अपनी तैयारी जैसे मैंने कहा एक बार पूरी वीडियो को दोबारा सुन लेना, मेन मेन पॉइंट लिख लेना और अच्छे तरीके से तैयारी करते रहें। और हर जरूरतमंद बच्चे को जिसके दिमाग में क्लियरिटी नहीं है कि यार तीस दिनों में मेरा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, उस हर बच्चे तक इस वीडियो को पहुंचा दीजिए, जिससे वो फायदा उठा सके कि कैसे हम तीस दिन में भी अपना एग्जाम क्लियर कर सकते हैं। ठीक है गाइस, और साथ ही साथ अगर बीस दिन बीस चैप्टर पढ़ने हैं तो वो बैच भी, मेरा बैच जो pw ऐप पर, उसमें भी आप जुड़ सकते हो। जो आपको बेस्ट लगे उस हिसाब से आप चीज़ों को अपने सही तरीके से सोचकर कीजिए। ओके बाय, लव you, जय हिंद, जय भारत। फिर मिलते हैं कल सुबह नौ बजे।